नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study Sunny Edu classes में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं वन रक्षक एवं जल प्रहरी एग्जाम्स के लिए, जो कि सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इम्पोर्टेंट लिए गए हैं। देखिए फिर से सभी क्वेश्चन प्रीवियस एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप सभी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो इसी के साथ देर न करते हुए आज की इस बेहतरीन क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो आज का पहला क्वेश्चन है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो देखिए फिर सही आंसर है option number B, Lal Bahadur Shastri. Lal Bahadur Shastri ने जय जवान जय किसान का नारा दिया था। आप सभी ध्यान रखिएगा, इस क्वेश्चन का right answer option number B रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस भारतीय राज्य में सबसे पहले सूर्योदय होता है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है option number B, Arunachal Pradesh. देखिए फ्रेंड्स, अरुणाचल प्रदेश भारतीय राज्य में सबसे पहले सूर्योदय होता है, तो आप सभी ध्यान रखिएगा। दूसरे नंबर क्वेश्चन का right answer option number B रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है स्वामी दयानंद सरस्वती ने। स्वामी दया स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। तो इस क्वेश्चन का right answer option number B रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो देखिए फ्रेंड्स, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति बोधगया में हुई थी। तो इस क्वेश्चन का right answer option number A रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाबी भाषा की लिपि क्या है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है गुरमुखी। इस क्वेश्चन का right answer option number D रहेगा। पंजाबी भाषा की लिपि क्या है? तो गुरमुखी है। आप सभी ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस शहर में हुआ था? तो देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, अमृतसर में। देखिए फ्रेंड्स, अमृतसर में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। आप सभी ध्यान रखिएगा, जलियांवाला बाग हत्याकांड उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था और कहाँ हुआ था? तो उन अमृतसर में हुआ था। आप सभी ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला शासिका कौन बनी थी? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है option number A, Razia Sultan. देखिए फ्रेंड्स, रजिया सुल्तान भारत की पहली महिला शासिका बनी थी। आप सभी ध्यान रखिएगा। तो सातवां नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option number A, Razia Sultan. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है option number A, Graham Bell ने। देखिए फ्रेंड्स, ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किया है। आप सभी ध्यान रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का right answer option number A रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ था? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चीन में। देखिए फ्रेंड्स, चीन देश में कागज का आविष्कार हुआ था। आप सभी ध्यान रखिएगा।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी सिद्धार्थ। देखिए फ्रेंड्स सिद्धार्थ लिख गया है, लेकिन इस क्वेश्चन का right answer option number C रहेगा सिद्धार्थ। तो देखिए फ्रेंड्स गौतम बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था, आप सभी ध्यान रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का right answer option number C रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी मधुमेह डायबिटीज में किया जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स इंसुलिन का प्रयोग मधुमेह या डायबिटीज में किया जाता है या फिर शुगर के रूप में, शुगर, शुगर के उपचार में किया जाता है, आप सभी ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option number A Lord William Bentinck. देखिए friends Lord William Bentinck Bharat का पहला जनरल गवर्नर था, आप सभी ध्यान रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का right answer option number A रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस छोड़ने के बाद उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने अपनी पार्टी बनाई जिसका नाम क्या है? तो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option number B Forward Bloc. देखिए फ्रेंड्स कांग्रेस छोड़ने के बाद उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने अपनी एक पार्टी बनाई जिसका नाम रखा फॉरवर्ड ब्लॉक। तो इस क्वेश्चन का right answer option number B रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब केसरी की उपाधि किसे दी दी गई है? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है option number A Lala Lajpat Rai को। देखिए फ्रेंड्स लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी की उपाधि दे दी गई है। तो इस क्वेश्चन का right answer option number A रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option number B Sarojini Naidu. देखिए फ्रेंड्स ये सरोजनी रहेगा, रोजनी नहीं सरोजनी नायडू रहेगा, आप सभी ध्यान रखिएगा, मिस्टेक हो गया है लिखने में। तो इस क्वेश्चन का right answer option number B Sarojini Naidu. देखिए फ्रेंड्स सरोजनी नायडू भारत की पहली महिला राज्यपाल थी। तो इस क्वेश्चन का right answer option number B रहेगा। इसके बाद next question, Vasco da Gama Bharat कब आया था? तो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का right answer option number C चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा भारत आया था। तो इस क्वेश्चन का right answer option number C रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में भारत में इंटरनेट की शुरुआत हुई थी। तो इस क्वेश्चन का right answer option number A हुआ। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ तिरपन में भारत में पहली रेलगाड़ी कहाँ से कहाँ चली थी? तो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी मुंबई से ठंड। देखिए फ्रेंड्स अठारह सौ तिरपन में भारत में पहली जो रेलगाड़ी चलाई गई थी वो मुंबई स्टेशन से ठंड स्टेशन चलाई गई थी। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा जानवर है जो कभी पानी ही नहीं पीता है? तो देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option number B, kangaroo rat. देखिए फ्रेंड्स, वह कौन सा जानवर है? तो कंगारू रेट है जो कभी पानी ही नहीं पीता है। तो आप सभी ध्यान रखिएगा, इस क्वेश्चन का right answer option number B रहेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। हाँ, आपको अगला नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आपको तुरंत आपको उस वीडियो को आपको उस वीडियो को बनाकर मैं आपको अपलोड कर दूंगा।